तो दोस्तों, अगर आप इस टाइम पर एक सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का सोच रहे हैं तो आपको कम से कम एक लाख रुपए तो खर्च करने पड़ेंगे इस टाइम पर, क्योंकि इसी बजट में आपको ओला, ather, टीवीएस जैसी बड़ी कंपनी के स्कूटर देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर ओला का तो आप सबको पता हुआ कि ओला ने अपना सस्ता ओला एस वन एयर लॉन्च किया हुआ है, जो कि आप में से काफ़ी सारे लोग बुक करके ऑलरेडी बैठे होंगे इस टाइम पर और वेट कर रहे हैं इसकी डिलीवरी कब स्टार्ट होगी। बट अगर आप ओला के अलावा कोई और कंपनी के साथ में जाना चाहते हैं, जैसे कि ather कंपनी ने भी अपना सस्ता ather 450 S electric scooter launch किया हुआ है। अभी तक ये स्कूटर आप सिर्फ बुक कर सकते हैं, लेकिन अब इसकी फाइनली परचेज विंडो ओपन होने वाली है, जो कि 3 अगस्त यानी कि नेक्स्ट मंथ ओपन की जाएगी। तब आप इसकी फुल पेमेंट करके इसको परचेज कर सकते हैं। वहीं ये स्कूटर आपको अपने आसपास ather के जो जितने भी डीलरशिप होते हैं उन पर भी देखने को मिल जाएगा। 3 अगस्त से वहाँ पर आप पेमेंट करके इसको आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, इस स्कूटर के कुछ और भी डिटेल सामने आ गई हैं, जैसे कि इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल की पिक्चर लीक हो गई है, जिसमें कि कुछ कुछ बैटरी बार्स आपको ather के पुराने स्कूटर जैसे देखने को मिलेंगे। टाइम यहाँ पर सेंटर में आ गया है, स्पीडोमीटर है, ट्रिप मीटर मिल जाता है और ओडोमीटर यहाँ पर साइड में किया गया है। और राइट साइड में इस स्कूटर में मोड शो हो रहे हैं, यानी कि इसमें दो मोड आपको देखने को मिलेंगे, first eco mode and second यहाँ पर आपको राइड मोड दिया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ather 450s electric scooter में कोई भी टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगी, इसमें आपको सिंगल थीम मिलेगी और अदर कोई भी फीचर आपको इसमें देखने को नहीं मिलेंगे, जैसे कि जीपीएस मैप वगैरह इसमें आपको नहीं मिलेंगे। बाकी देखने में ये डिस्प्ले काफ़ी नीट एंड क्लीन मुझे लग रही है। वहीं आपकी क्या राय, इलेक्ट्रिक स्कूटर में टच स्क्रीन डिस्प्ले होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, कमेंट करके जरूर से बताना। इसके अलावा दोस्तों, इस स्कूटर में कंपनी ने थ्री किलोवाट आवर की बैटरी पैक का इस्तेमाल किया है, जिससे कि इसकी आईडीसी रेंज कंपनी यहाँ पर 115 किलोमीटर की बता रही है, बट रियल कंडीशन में आपको इस स्कूटर से सिर्फ 80 से 90 किलोमीटर के आसपास में ही रेंज देखने को मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ इसकी 80 किलोमीटर के आसपास में ही रेंज आपको देखने को मिलेगी, जो कि मुझे थोड़ा सा यहाँ पर कम लग रही है। वहीं मोटर में कोई चेंज नहीं होगा, मोटर सेम पुराने स्कूटर वाले ही उठाकर इसमें डाली गई है। बाकी ओवरऑल डिजाइन भी आपको सेम पुराने स्कूटर वाला जैसा ही देखने को मिलेगा। अब इसकी प्राइस की बात करें तो ये स्कूटर 1,30,000 की कीमत में कंपनी ने लॉन्च किया है, जो कि एक्स शोरूम प्राइस है, जिसमें कि आपको road tax, handling charge, insurance और आरटीओ टैक्स वगैरह लगाकर ये स्कूटर कम से कम आपको एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये का पड़ने वाला है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा प्राइस है। सस्ते के नाम पर भी कंपनी ने इसको सस्ता नहीं किया। वहीं ओला एस वन एयर की बात करें तो वो स्कूटर आपको ऑन रोड एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये के करीब पड़ेगा, जिसमें कि रेंज, फीचर और स्पेस इस स्कूटर से तो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बट ओला इलेक्ट्रिक की आफ्टर सेल सर्विस इतनी अच्छी नहीं है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा उस चीज़ के लिए सफ़र करना पड़ेगा। बाकी आप में से कितने लोगों ने ather 450 S scooter को बुक किया हुआ है और कितने लोगों ने ओला एस वन एयर को बुक किया हुआ है, कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.